Hello friends, welcome to study globe. दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल study globe में। आपकी सफलता हमारा संकल्प। जैसे कि सभी जानते हैं दोस्तों, हम डेली बेसिस पर मंडे टू फ्राइडे सुबह 10:30 बजे दोस्तों general science के इंपॉर्टेंट MCQs कर रहे हैं, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे दोस्तों। चाहे वो आपका रेलवे का एग्जाम हो, SSC exam हो या आपका कोई भी स्टेट एग्जाम हो। दोस्तों आज इस सेशन का है 25वां दिन। जिन्होंने भी पुराने वीडियोस ना देखे हों तो आप लोग चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर दोस्तों ज़रूर देखेंगे, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को वीडियोस बहुत पसंद आएंगे दोस्तों, ठीक है। उम्मीद है आपकी साइंस की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आपको 20 में से 70+ स्कोर करना ही है दोस्तों, ठीक है। अगर आपके इससे कम अटैम्प्ट हो रहे हैं तो आप लोग रिवीजन पे दोस्तों ज़्यादा से ध्यान दें, ठीक है। और दोस्तों सुबह 6:30 बजे आपकी रीजनिंग की क्लास होती है दोस्तों, तो उसे आप लोग ज़रूर अटेंड करें, जो आपकी रीजनिंग में दोस्तों बहुत हेल्प करेगा। और सुबह 10:30 बजे दोस्तों हम general science के प्रीवियस ईयर्स के MCQs कर ही रहे हैं। और रात को 9:30 बजे दोस्तों general knowledge, general science, current affair के दोस्तों मिक्स MCQs करते हैं दोस्तों, इसको लेटेस्ट पैटर्न पर। तो आप लोग ये सेशन भी ज़रूर देखें, आपको अच्छी तैयारी हो जाएगी, ठीक है दोस्तों, इन सेशन को देखने से। चलिए बिना देरी करें आज का सेशन हम शुरू करते हैं। चलिए आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर 1 का दोस्तों। और उससे पहले जिन्होंने भी सेशन को लाइक नहीं किया तो सेशन को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंडों में शेयर करें दोस्तों। और जो भी चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर कीजिए। न्यूटन के गति के दूसरे नियम के अनुसार रैखिक संवेग में परिवर्तन दर कार्यरत बाहरी बल के बीच क्या संबंध होगा? चलिए बताइए, आंसर कीजिए दोस्तों जल्दी से। According to the Newton second law of motion, what is the relationship between the rate of change in linear momentum and the external force acting? जल्दी से बताइए दोस्तों। तो आप सभी जानते हैं दोस्तों, जो न्यूटन गति नियम के अनुसार जो आपका रैखिक संवेग होता है दोस्तों, उसमें परिवर्तन की दर दोस्तों बाहरी बल के क्या होती है दोस्तों, ठीक है, समानुपाती होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, याद रह जाएगा ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। चलिए आंसर करेंगे आप लोग। मैक्सवेल निम्न में से किसका मात्रक है? जल्दी से बताएंगे आप लोग, आंसर कीजिए। Maxwell is the unit of which of the following? तो आप सभी जानते हैं दोस्तों, जैसे कि मान लीजिए दोस्तों ये क्या है, ये एक मैग्नेट है। ये दोस्तों मैग्नेट का क्या है, नॉर्थ पोल, और ये है साउथ पोल। तो आप सभी जानते हैं जो आपकी ठीक मैग्नेटिक वेव है दोस्तों नॉर्थ टू साउथ जाती हैं, ठीक है ना, इस तरीके से दोस्तों जाती हैं। ये दोस्तों ये लाइंस होती हैं जो मैग्नेट जो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड बनाती है दोस्तों, उसको क्या बोलते हैं, ठीक है, मैग्नेटिक फ्लक्स बोलते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसी का मात्रक क्या होता है, मैक्सवेल होता है। ध्यान रखिएगा, जो आपकी चुंबकीय फ्लक्स होता है इसका ऐसा यूनिट तो दोस्तों क्या होगी आपकी, बेवर होगी, ठीक है। और CGS unit दोस्तों क्या होगी आपकी, मैक्सवेल होगी, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ऐसा यूनिट मैग्नेटिक फ्लक्स की दोस्तों क्या होती है, बेवर, ठीक है, और CGS unit क्या होती है, मैक्सवेल। तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। मैक्सवेल दोस्तों चुंबकीय फ्लक्स की क्या है, मात्रक है, यूनिट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 3 पर। चलिए आंसर करेंगे आप लोग। निम्नलिखित को घटते हुए विद्युत चालकता के अनुसार व्यवस्थित करें। आंसर करिए। Arrange the following according to the decreasing electrical conductivity. Answer कीजिए दोस्तों, क्या होगा इसका आंसर। निम्नलिखित को घटते हुए विद्युत चालकता के अनुसार व्यवस्थित करें। तो आप सभी जानते हैं दोस्तों, सबसे अच्छी चालकता किसकी होती है? आपकी सिल्वर की होती है। ठीक है, तो आपको एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन डी में, कि सिल्वर सबसे आगे है, चांदी। ठीक है दोस्तों, सिल्वर के बाद कॉपर की होती है, फिर एल्यूमिनियम, फिर स्टील। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, जो आपका सिल्वर होता है आपका विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 4 पर। चलिए आंसर करेंगे। वह उपकरण जो प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करता है। चलिए बताइए कौन सा डिवाइस आपका कन्वर्ट करेगा एसी को डीसी में, अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में दोस्तों। चलिए बताइए, आंसर कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है दोस्तों। चलिए बताइए। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं एसी को डीसी में दोस्तों कौन कन्वर्ट करता है? रेक्टिफायर। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर मैं आपसे कहूँ कि डीसी को एसी में कौन सा डिवाइस कन्वर्ट करता है तो बताइए, डीसी को एसी में कौन सा डिवाइस कन्वर्ट करता है, जल्दी से बताएंगे आप लोग। डायरेक्ट करंट को अल्टरनेटिव करंट में दोस्तों कौन सा डिवाइस कन्वर्ट करता है? आपका इन्वर्टर। ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों, कौन सा करता है? इन्वर्टर। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को सेशन पसंद आ रहा होगा। इस सेशन को आप लोग जरूर अटेंड करा करें दोस्तों। ये आपके साइंस की सारी प्रॉब्लम्स दोस्तों सॉल्व हो जाएंगी इस सेशन से। ठीक है, आप जो भी एग्जाम देंगे साइंस का क्वेश्चन एक भी बाहर नहीं होगा दोस्तों इस सेशन से। ठीक है, चाहे वो आपका फिजिक्स का हो, केमिस्ट्री का हो या बायोलॉजी का हो दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर करेंगे। एक वयस्क में दिल की धड़कन की औसत शक्ति की खपत क्या है? चलिए बताइए। What is the average power consumption of heart rate in adult. दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए कि अगर हम सोते हैं, खाते हैं, पीते हैं, चलते हैं, अपन की कुछ ना कुछ शक्ति क्या होती है दोस्तों, कुछ ना कुछ अपनी शक्ति की क्या होती है, खपत। ठीक है, तो आप बताइए वयस्क में दिल की धड़कन की औसत शक्ति की खपत दोस्तों कितनी होगी, जल्दी से बताएंगे आप लोग, कितनी होगी दोस्तों? आपकी होगी 1.2 वाट। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, सोने में भी दोस्तों अपनी कुछ क्या होती है, पावर ख़त्म होती है दोस्तों, कितनी होती है? 75 वाट। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखेंगे दोस्तों। और वॉकिंग करते में दोस्तों उसमें भी हमारी कुछ पावर रिलीज होती है दोस्तों, कितनी होती है आपकी? लगभग 200 वाट। ठीक है, तो सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 6 पर। चलिए आंसर कीजिए, चार्ल्स का नियम किस पर आधारित है? बताइए। What is the Charles law based on? Answer करेंगे आप लोग। चार्ल्स का नियम दोस्तों किस पर आधारित है?
जैसे कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, एक निश्चित दाब कांस्टेंट प्रेशर पर जो गैस का दोस्तों आयतन होगा, वॉल्यूम होगा, वो उसके ताप के टेम्परेचर के दोस्तों क्या होगा, समानुपाती होगा। ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, जो आपके कोई भी गैस हो दोस्तों उसको कांस्टेंट प्रेशर पर उसका जो दोस्तों वॉल्यूम होगा टेम्परेचर के दोस्तों क्या होगा, समानुपाती होगा। ठीक है दोस्तों, ये चार्ल्स का नियम बताता है दोस्तों। और चार्ल्स का नियम दोस्तों किस पर आधारित है आपका, गैस पर। तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, चार्ल्स का नियम किस पर आधारित है आपका, गैस पर आधारित है। ठीक है दोस्तों, अगर आप गैस का टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो दोस्तों आपका वॉल्यूम भी बढ़ेगा, और आप अगर टेम्परेचर डिक्रीज़ करेंगे तो दोस्तों आपका वॉल्यूम भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज़ हो जाएगा। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 7 पर। चलिए आंसर कीजिए, जब प्रतिरोधों का संयोजन श्रृंखला में किया जाता है तो कुल प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा? चलिए बताइए। When resistor are combined in series the total resistance, बताइए दोस्तों, जल्दी से बताइए। जैसे आप मान लीजिए आपके दोस्तों क्या हैं, ये आपके कुछ रेजिस्टेंस हैं दोस्तों। ठीक है, जैसे हम क्या बोल रहे हैं, R1 R2 R3। ठीक है, जब आप कुल प्रतिरोध निकालेंगे, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे दोस्तों, तो सीरीज में क्या करते हैं, इनको ऐड कर देते हैं। ठीक है, तो आप देख पा रहे हैं दोस्तों आपका कुल प्रतिरोध क्या होगा दोस्तों, बढ़ेगा। कुल प्रतिरोध आपका इससे भी बड़ा होगा, R2 से भी बड़ा होगा, R3 से भी बड़ा होगा। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, ए, इंक्रीज, बढ़ेगा। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, सीरीज में आपका प्रतिरोध का मान बढ़ता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि समांतर पैरेलल में, ठीक है, पैरेलल में अगर जोड़ेंगे तो क्या होगा दोस्तों, आपका प्रतिरोध का मान घटेगा। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 8 पर। चलिए आंसर करेंगे। यदि सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी को 2 गुना हो जाती है तो पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल होगा, बताइए। If the distance between the sun and earth is doubled the gravitational force on the earth will be, क्या होगा दोस्तों, बताएंगे, आंसर करेंगे आप लोग। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपका groupd में और ALP में 2018 के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए बताइए क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग। तो आप सभी जानते हैं दोस्तों, जो आपको गुरुत्वाकर्षण बल होता है क्या होता है, G into M1 M2 upon R square. ठीक है दोस्तों, जहाँ आपका जी क्या है, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक है। ठीक है, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है दोस्तों। ये आपका पहले पिंड का द्रव्यमान, दूसरे पिंड के द्रव्यमान, दोनों पिंडों के बीच की दूरी का ये दोस्तों क्या होता है, वर्ग होता है। चलिए देखते हैं दोस्तों, जैसे कि उन्होंने क्या है, तो आप सभी जानते हैं दोस्तों आपका बल, जो बल होगा दोस्तों आपकी दूरी के वर्ग के दोस्तों क्या हो जाएगा, व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा। ठीक है, तो वो क्या कर रहे हैं दोस्तों, उनकी बीच की दूरी को दोस्तों क्या कर रहे हैं, दोगुना कर रहे हैं। चलिए दोगुना कर दीजिए। जब बीच की दूरी को दोस्तों दोगुना करेंगे तो 2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 4, और ये कुछ हो जाएगा आर स्क्वायर आपका। तो आप देख पा रहे हैं जो आपका गुरुत्वाकर्षण बल होगा दोस्तों क्या हो जाएगा आपका, दूरी दोगुनी होने पर दोस्तों 1/4 हो जाएगा। तो आपका आंसर हो जाएगा 1/4। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, जब सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी दोगुनी हो जाएगी तो उनके बीच जो गुरुत्वाकर्षण बल हो जाएगा दोस्तों कितना हो जाएगा, 1/4 हो जाएगा, 1/4 हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। चलिए सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें दोस्तों, जिन्होंने अभी भी लाइक नहीं किया है। चलिए आंसर कीजिए। दो वस्तुओं के ताप 25 डिग्री का अंतर है। ठीक है, दो वस्तुओं के ताप में दोस्तों 25 डिग्री का अंतर है, तो अंतर फ़ारेनहाइट पैमाने पर कितना होगा? चलिए बताइए, आंसर करेंगे। The difference of temperature of two things is 25 degree, this difference will be on the Fahrenheit scale. चलिए बताइए दोस्तों क्या होगा इसका आंसर। चलिए देखते हैं दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं सेल्सियस, ठीक है, आपका सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में दोस्तों आपका ये रिलेशन होता है। ठीक है, F minus 32/9। ठीक है, तो हमको किस में निकालना है, फ़ारेनहाइट पैमाने पर दोस्तों अंतर निकालना है। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, F equals to आपका क्या हो जाएगा दोस्तों 9/5, ठीक है, इंटू C plus 32। दोस्तों ध्यान रखिएगा कि हमको क्या दिया गया है दोस्तों, ये अंतर दिया गया है। क्या दिया गया है, अंतर, ना कि सेल्सियस टेम्परेचर। दोस्तों जब अंतर दिया होता है तो ये दोस्तों आपका कांस्टेंट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इससे हमें कोई मतलब नहीं रहेगा। तो दोस्तों जो आपका फ़ारेनहाइट में दोस्तों जो अंतर रहेगा, डिफरेंस रहेगा दोस्तों आपका क्या कहलाएगा, ठीक है, सेल्सियस में डिफरेंस। तो दोस्तों इसमें आप क्या रख दीजिए, वैल्यू रख दीजिए। तो आपका डिग्री फ़ारेनहाइट का दोस्तों डिफरेंस होगा क्या होगा, 9/5, और डिग्री सेल्सियस का दोस्तों डिफरेंस कितना दिया गया है हमको, 25। सॉल्व करिए दोस्तों, 5 5 25, 5 9 45, तो 45 डिग्री आपका दोस्तों डिग्री फ़ारेनहाइट पर दोस्तों अंतर निकलेगा। तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 10 पर। चलिए आंसर कीजिए। यदि कोई वस्तु वृत्तीय पथ पर एक समान गति के साथ करती है तो उस प्रकार की गति में क्या समान होगा? चलिए बताइए। If an object moves along a circular path with the same then its move a type of motion with uniform circular motion. तो आप सभी जानते हैं दोस्तों जो एक समान वृत्तीय गति होती है किस वजह से समान होती है दोस्तों, उसके समान वेग के कारण। तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। ठीक है, जो आपकी दोस्तों क्या होती है, वृत्तीय गति होती है, ठीक है, जो आपका इस पर जो वेग होता है और जो आपका दोस्तों त्वरण होता है, ठीक है, वेग दोस्तों क्या होता है आपका, ठीक है, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में आपका कांस्टेंट होता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। और आपकी जो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन होती है दोस्तों, एक समान वृत्तीय गति होती है, उसमें त्वरण, ठीक है, और आपका वेग के बीच दोस्तों कैसे होते हैं दोस्तों, एक दूसरे के लंबवत होते हैं, 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 11 पर। चलिए आंसर करेंगे। What produce moving electric charge, गतिशील विद्युत आवेश क्या उत्पन्न करते हैं, जल्दी से बताएंगे दोस्तों।
जल्दी से आंसर करेंगे। जैसे आप सभी जानते हैं, जब मान लीजिए कोई ये वायर है दोस्तों, जब इससे आपकी क्या इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है दोस्तों, तो इसके चारों तरफ दोस्तों क्या हो जाता है, एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है दोस्तों। किस वजह से? आपकी विद्युत आवेश की वजह से, जिसमें क्या करते हैं दोस्तों, आपके इलेक्ट्रॉन फ्लो करते हैं। ठीक है, तो गतिशील विद्युत आवेश का उत्पन्न करता है दोस्तों क्या आपकी मैग्नेटिक फील्ड, चुंबकीय क्षेत्र। तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए क्वेश्चन नंबर 12 पर चलते हैं। चलिए आंसर कीजिए, निम्नलिखित में से कौन सी कार्य के मात्रक के बारे में सही नहीं है? चलिए आंसर कीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल ध्यान से करिएगा। Which of the following is not correct about the unit of work? बताइए दोस्तों, मात्रक के बारे में सही नहीं है। चलिए देखते हैं दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, 1 जूल बराबर दोस्तों क्या होता है, 10 की पावर 7 अर्ग। ठीक है, तो दोस्तों ये आपका 10 की पावर 7 कर लेना है इसको, तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है दोस्तों, ये रिलेशन तो होता है। ठीक है, चलिए दूसरा देखते हैं दोस्तों। जैसे कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, अपना जो वर्क होता है क्या होता है दोस्तों, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, बल गुणे विस्थापन। ठीक है, तो आप सभी जानते हैं अपनी वर्क की यूनिट क्या होती है दोस्तों, जूल होती है। फोर्स की दोस्तों क्या होती है, न्यूटन होती है। ठीक है, विस्थापन की दोस्तों क्या हो जाएगी, मीटर। तो आप सभी जानते हैं 1 जूल बराबर दोस्तों न्यूटन मीटर भी होता है, तो आपका ऑप्शन डी भी बिल्कुल सही है दोस्तों। ठीक है, अब और देखते हैं, तो आपका दोस्तों ए भी सही है, आपका डी भी सही है। आप सभी जानते हैं दोस्तों, जो हमारा 1 किलोग्राम दोस्तों द्रव्यमान होता है 9.8 न्यूटन के बराबर होता है। ठीक है, जानते हैं ना, ये 1 किलोग्राम दोस्तों अपना जो फोर्स होता है दोस्तों 9.8 न्यूटन होता है। ठीक है, तो अपन ये ले लेते हैं सी पॉइंट, उन्होंने क्या दिया है, 1 kg metre equals to 9.8 joule. ठीक है, तो हम 1 किलोग्राम की जगह दोस्तों 9.8 न्यूटन रख सकते हैं, क्या रख सकते हैं। तो 1 किलोग्राम की जगह दोस्तों हमने क्या लिख दिया, 9.8 न्यूटन, और दोस्तों क्या है ये मीटर। ठीक है, 9.8। अभी हमने देखा दोस्तों जूल की जगह दोस्तों क्या होता है, 1 न्यूटन मीटर बराबर होता है, तो 1 न्यूटन मीटर। तो आप देख सकते हैं दोस्तों आपका लेफ्ट साइड और राइट साइड दोस्तों क्या हुआ है, दोनों बराबर हो गए हैं। सॉल्व करके बता दिया गया तो ये भी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आपसे क्या पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य के मात्रक के बारे में सही नहीं है, तो कौन सा गलत है दोस्तों, आपका ऑप्शन बी बिल्कुल गलत होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए क्वेश्चन नंबर 13 पर चलते हैं। चलिए आंसर कीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक संरक्षित बल नहीं है, बताइए। Which of the following is not a conservation force.
बताइए दोस्तों कौन सा एक संरक्षित बल नहीं है? तो दोस्तों आप सभी जानते हैं जो आपका इलेक्ट्रिक, ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है, ये भी आपका एक कंजर्वेटिव फोर्स है दोस्तों। मैग्नेटिक फोर्स चुंबकीय बल भी दोस्तों आपका एक संरक्षित बल है। और जो आपका प्रत्यास्थ कमानी में बल दोस्तों आप इलास्टिक स्प्रिंग है दोस्तों, ये भी आपका क्या है, एक कंजर्वेटिंग फोर्स है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। घर्षण बल दोस्तों एक संरक्षित बल नहीं है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 पर आंसर करेंगे। घरेलू विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त सुरक्षा फ्यूज तार की धातु का निम्न क्या होता है? जल्दी से बताइए। Safety fuse wire metal used in household electrical appliance constant of. तो आप सभी जानते हैं दोस्तों जो हमारे घर की वायरिंग होती है उसमें मेन लाइन पर दोस्तों फ्यूज़ लगाए जाते हैं। किस वजह से? कि आपकी जो दोस्तों विद्युत उपकरण है दोस्तों उनको कोई क्षति ना हो, नुकसान ना हो। तो दोस्तों जो सुरक्षा फ्यूज़ होते हैं उनमें क्या किस कारण होता है दोस्तों, उनका मेल्टिंग पॉइंट बिल्कुल गलनांक बिंदु दोस्तों लो होता है। तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिए घरेलू विद्युत उपकरणों में जो सुरक्षा फ्यूज़ की धातु जो जिस धातु के बनाए जाते हैं दोस्तों उसके क्या होता है, मेल्टिंग पॉइंट गलनांक बिंदु बिल्कुल कम होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। चलिए बताइए, एक ट्रांसफार्मर किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? A transformer works on the principle of. बताइए दोस्तों किस सिद्धांत पर काम करता है ट्रांसफार्मर? आपका म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर काम करता है। तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा ट्रांसफार्मर आपका म्यूचुअल इंडक्शन पर काम करता है। ठीक है, ट्रांसफार्मर दोस्तों कितने तरीके के होते हैं? दो तरीके के होते हैं। एक तो होता है दोस्तों आपको कौन सा, स्टेप अप, और दोस्तों एक कौन सा होता है, स्टेप डाउन। ठीक है, ये वोल्टेज को दोस्तों बढ़ाता है स्टेप अप, और स्टेप डाउन वोल्टेज को घटाता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 पर आंसर करेंगे। खोज बत्ती में दर्पण जो प्रयुक्त होता है वह कौन सा होता है? चलिए बताइए। The mirror used in the search light is. जैसे कि आपने देखा होगा फिल्मों वगैरह में जो जेल होते हैं दोस्तों उन पर बड़े बड़े टावर पर लाइट लगी होती है जिनसे देखते हैं। ठीक है, तो वो दोस्तों क्या कहलाती हैं आपकी सर्च लाइट कहलाती हैं। उसमें आप दोस्तों कौन सा दर्पण यूज़ करेंगे दोस्तों, कौन सा दर्पण यूज़ करेंगे दोस्तों सर्च लाइट में? कॉनकेव मिरर, अवतल दर्पण। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा, क्योंकि दोस्तों जो आपका अवतल दर्पण होता है दोस्तों एक कैसा है आपका कन्वर्जिंग लेंस है। ठीक है, जो भी लाइट रेस आती है उनको दोस्तों एक पॉइंट पे क्या करेगा, कन्वर्स करेगा, फोकस करेगा। ठीक है दोस्तों, इसलिए अवतल दर्पण कॉनकेव मिरर का यूज़ किया जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 पर चलिए आंसर करेंगे। आँख के लेंस की फोकल दूरी किसके कार्य से परिवर्तित होती है? आंसर कीजिए। The focal distance of the lens of the eye is changed by whose work.
जैसे कि आपने सभी देखा होगा, जो अपनी दोस्तों ह्यूमन आई होती है, मनुष्य की आँख होती है, जब उसमें प्रकाश जाता है तो वो सुकड़ जाती हैं दोस्तों, ठीक है, और फैलती हैं, ठीक है। किस वजह से दोस्तों बताइए दोस्तों। मान लीजिए दोस्तों ये आपकी ह्यूमन आई है दोस्तों, ठीक है, ये अपना लेंस होता है दोस्तों। अपनी आँख में दोस्तों कौन सा लेंस होता है? Convex lens. तो आप सभी जानते हैं दोस्तों इधर सिलेरी मसल्स होती हैं ऊपर और नीचे, ठीक है। इन्हीं मसल्स की वजह से दोस्तों जो अपना लेंस होता है दोस्तों सुकड़ता है और फैलता है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? सिलेरी मसल्स, ठीक है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 पर। चलिए आंसर कीजिए, पढ़ने में काम आने वाले ग्लासेस किस प्रकार के लेंस से बनते हैं? जल्दी से बताइए क्या होगा दोस्तों। What is of lens are used in reading glasses? जल्दी से बताइए दोस्तों क्या होगा। दोस्तों जब अपन पढ़ते हैं तो अपन को क्या दिखाई नहीं देता है? पास का दिखाई नहीं देता है। और जिस वस्तु को, जिस लोग जिनको भी पास का दिखाई नहीं देता है दोस्तों, उन्हें कौन सा दोष होगा? जल्दी से बताइए कौन सा दोष होगा दोस्तों? दूरदृष्टि दोष होगा, ठीक है दोस्तों, कौन सा दोष होगा? दूरदृष्टि दोष, हाइपरमेट्रोपिया होगा, ठीक है। आप सभी जानते हैं दोस्तों जो जिसको दूरदृष्टि दोष होता है उसे दूर की वस्तुएं दोस्तों क्या दिखाई देती हैं? साफ, और नज़दीक की वस्तुएं धुंधली दिखाई देती हैं दोस्तों। तो इस दोष को दूर करने के लिए हम किस लेंस का यूज़ करते हैं? आपका कॉन्वेक्स लेंस का, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, पढ़ने में काम आने वाले ग्लासेस दोस्तों आपके उत्तल होते हैं, कॉन्वेक्स होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। चलिए आंसर दीजिए, धूप के चश्मे की पावर क्या होती है? बताइए दोस्तों, the power of sun glasses is, क्या होगा इसका आंसर? जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, धूप के चश्मा हम किस लिए लगाते हैं? सिर्फ धूप से बचने के लिए, ठीक है, उसमें कोई पावर नहीं होती है दोस्तों। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए 0 डायोप्टर, ठीक है। ध्यान रखिएगा धूप के चश्मे की पावर दोस्तों कितनी होती है? 0 डायोप्टर। और दोस्तों जो आपकी पावर होती है दोस्तों किसके व्युत्क्रमानुपाती होती है? जल्दी से बताएंगे दोस्तों, किसके? फोकल लेंथ के, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये फोकल लेंथ और पावर का रिलेशन भी आप लोग याद रखेंगे दोस्तों, इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल आते हैं, ठीक है। चलिए आज के लास्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। चलिए आंसर करिए क्वेश्चन नंबर 20 का। How much time will be required to perform 520 joule of work at the rate of 20 watt? चलिए आंसर कीजिए, सॉल्व कीजिए दोस्तों। 520 जूल का कार्य 20 वाट की दर से करने पर समय कितना लगेगा? जल्दी से आंसर कीजिए दोस्तों। तो आप सभी जानते हैं दोस्तों जो हमारी पावर होती है दोस्तों क्या होती है? कार्य करने की दर, ठीक है, वर्किंग रेट क्या कहलाती है दोस्तों? आपकी पावर कहलाती है। तो हमसे क्या पूछा गया है? टाइम। तो टाइम इक्वल्स टू दोस्तों क्या हो जाएगा? वर्क अपॉन पावर, ठीक है। चलिए वैल्यू पुट करिए दोस्तों, अपना कितना वर्क हो रहा है दोस्तों? 520 जूल का, ठीक है, पावर कितनी लग रही है दोस्तों, 20 वाट की। तो दोस्तों आपका आंसर क्या आ जाएगा, 26 सेकंड। ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को सेशन पसंद आया होगा। तो सेशन को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंडों में शेयर करें, और जो भी डाउट आता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे दोस्तों। और इस वीडियो की PDF के लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा दोस्तों। टेलीग्राम चैनल का नाम है study globe. ठीक है दोस्तों, चलिए सेशन को जिन्होंने भी लाइक नहीं किया तो सेशन को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और जो भी चैनल पर नए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें आने वाले नोटिफिकेशन के लिए। ठीक है, चलिए फिर मिलेंगे अपन मंडे को अब। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बाय बाय, thank you.